तेस्ट काफी अच्छा है और आप यकीन नहीं करोगे कि आटे से भी चाहे बन सकती है संडे को अगर आप लोग यहां पर आएंगे 29 दिसंबर को तो यहां पर हमारी भी एक पर्फॉर्मेंस है सब्सक्राइब अपने चैनल डांसर और एक नई वीडियो के साथ आज हम फिर से आ चुके हैं और आज हम लोग पहुचे हैं उत्राखंड वसंत ओस्व में जो की चल रहा है इंद्रापुरम सुन्यंति पार्क में जिसकी तारीक है 26 जन्वरी से 29 जन्वरी तक उत्राखंड व लोग यहां पर जरूर आएं गाइस यहां उत्राखंड वसंतोस्व में आने के बाद आपको काफी अच्छे उत्राखंड के कल्च्राल इवेंट देखने को मिलेंगे जैसे कि सिंगिंग डांसिंग और काफी सारी चीजे भी आपको देखने को मिलेंगी तो हम लोग भी आज अपनी वीडियो के माध्यम से तो मेक शॉर करना कि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दिया हो नहीं किया है तो कर लेना और वीडियो को लाइक जरूर कर देना तो हम अब आप लोगों को लेके चलते हैं सीधा अंदर आएच चलते हैं था हुआ है था हुआ है तो गई जम लोग एंटर कर चुक है सवड्यन्ती पार्क में जहां पर उत्राखंड वसंतस्व मेला चल रहा है और हमारे लेफ्ट साइड में है जहां वर कल्टेटरल प्रोग्राम चल रहे हैं उत्राखण के और हमारे राइट फ्राइड में है यहां का फूर भू जिसंगे हमने डिसाइड कि हम लोग पहले जाएंगे फूठ कोड में और उसके बाद हम लोग देखेंगे कैल्चरल प्रोग्राम में क्या-क्या चीजे चल रही हैं तो चलते हैं पहले फूड कोड में आपको लेकर चलते हैं कि क्या-क्या मेन्यू है यहां पर आजा तो गाइस फूड के अंदर आने के बाद हमने वैसे काफी सारी चीजे यहां पर देखी जैसे कि यहां पर पहाड़ी गरम स्वैट्रे वगेरा मिल रही है और कुछ पहाड़ी जो है मतलब इटेबल्स भी है यहां पर जो सिर्फ हमारे उत्राखंड में खाने को मिलते हैं तो ऐसी भी चीजे जो रॉमेट्रियल है और वैसे खाने की बात करूं तो खाने में वैसे जाहत तर यहां पर मतलब चोले बटूरे और यह सब चीजे बट एक दो शॉप मुझे दिखी है जो कि अपने उत्राखंड ट्रैडिशन के हिसाब से जो है खाना वगेरा दे रहे हैं जैसे की मढवे की रोटी और कुछ आलू के गुठके वगेरा तो चलते हैं एक बार देखेंगे म और इनका मैन्यू जैसा मुझे दिख रहा है कि आलू के गुठके और रायता रायता डुपके बाद पहाड़ी थाली में क्या क्या है एक बाद जूम करके दिखाई हो मैन्यू पर दाल सबजी भात बात लिगा है अच्छी बात है नहीं अच्छा है रायता चटनी खीर जनाने के बाद खाके जाएंगे कुछ ना कुछ तो ऐसे ही यहां वसंतोस्व में गुमते गुमते मुझे एक काफी इंटस्टिंग सी शॉप दिखी जो की मेरे पीचे है जिसके लिगा है पहाड का स्वाद मडवे के साथ तो इस शॉप की सबसे खास बात यह है कि यहां प मैं चाय भी पी रहा हूं वो भी इनी के स्टॉल की है और यह भी बडवे से ही बनी वी है तेस्ट काफी अच्छा है गाइस और आप यकीन नहीं करोगे कि आटे से भी चाय बन सकती है तो येस मुझे काफी इंटस्टिंग लगी इसी बाद पर वीडियो को लाइक करो चलते मेरे पीछे यहां पर चल रहा है हमारा पहाड़ी फोक डांस उत्राखंडी जिसको छपेली रित्त कहते हैं तो यहां पर बैकपाइपर वगेरा भी है और यह सब देखके एज़ा डांसर मुझसे तो रुखा नहीं जा रहा तो मैं जा रहा हूं डांस करने आप लोग भी इ यहां रहा हूं यह जो गज़ यह है कडवाल की फेमस मिढाई अरसा इसको बोलते हैं चावल काटी की बनी भी होती है यह और चावल काटा और गुड़ मिक्स होता है इसमें एक बादेस्ट करते हैं ने हर्ष टेस्ट करियो बताईयो यह टेस्ट करके बतायागा आपको यह भी आपको यह मिल जाएगी स्टॉल पर अभी रिपब्लिक टेका टैन परसेंट ऑफ भी चल रहा है यहां पर आपको मिल रही है तो आए तो बाल मिठाई का टेस्ट जरूर ले बनना जब उत्रा खण जाते हैं तभी टेस्ट ले पाते हैं है ना चोटे आजा चलो कि इसका बिसका बैलून वेज़ीत का बैलून बैलून लैंगे पैसे पैसे बीसका है और 500 रुप्य और और आपको घ्रम करके तूंगा तो पांचे पानसी रुप यूप यह ठीक है तो मडवे श्रिलेटिट एक और खास चीज मुझे दिखिए वह हैं यह मडवे की गूज कफी लग रही है क्या प्राइस क्या इसका वह इसका ग्राम का फॉर एंडेड़ ग्राम का वन फिफ्टी का तो मतलब है रोटने नाम है इसका यह भी मतलब यह मिक्स है गेहूं के आटे और रागी के आटे मतलब मडवे से काफी इंटरस्टिंग चीज है जो खाने को अंदर गाओं की रिलेटिड यह वाली कौन सी मिठाई है सिंगूरी मिठाई आफी बढ़िया बढ़िया चीज है बाकी गाओं की दाले वगेरा भी है तो गैस अपना फूट कोड का कारेगरा हो गया बढ़िया से अब जा रहे हम लोग सामने कल्चरल इवेंट में जो तो हम लोग तीन सबस्क्राइब यहां पाँच गए थे और इभी टाइम ए पांच बच्क तो यहां पहुच गे थे और अभी टाइम हो रहा है पांच बचक्त लग पांच बिल्ट हे गंटे के आसपस हम लोग यहां पे थे काफी बढ़िया इंज्वाय किया हमने और काफी अच्छे से डांस वगएरा भी किया बाकी कल्चुर प्रोग्राम वगएरा भी हमने देखा था थोड़ा सा अब थोड़ा बोरिंग होने लगा था कुछ खास था नहीं तो हम लोग में तो आओगे तो हमारी परफॉर्मेंस जरूर देखके जाए तो फिलाल के लिए इस वीडियो में बस इतना ही होप करता हूं आपको अच्छा लगा होगा एक बार आना जरूर यहां पर आके ट्राई करना जो चीजे बताई है फूल गोड में आपको ज्यादा मजा